हेलो स्टुडेंट्स एक्सरसाइज 2.5 का ये लास्ट कोश्चन है कोश्चन नमबर 16 इस कोश्चन में दो पार्ट दो पार्ट है इसका और दोनों को हम इसी वीडियों सॉल्ब करेंगे कोश्चन है कि वोलूम्स और गीवन विलो कर रहा है कि यह जो एक्स्प्रेशन इसका क्या होगे जो कि वाइट दिया है कि वाइट का जो वोलूम्स दिया गया है तिस रूट का मिए जो साइड होगा वो कितना होगा उसके जो होंगे आपको इसमें यह बताना है जिसका वोलूम दिया हो गया है आप जानतेज आई यह 2005 करते हैं दोनों कॉष्छं के साल्ट के निवार्टा और अपopleBB कrie थे लगा है आपको है पर पढ़े है वोलूम आपकी वाइड इकल टू लेंग इंटू ब्रेथ इंटू हाइड यह देखो कोश्चन है यह त्री एक्स स्क्वायर माइनस टू एल बेक्स यह देखो एक कौड्रेटिक पॉलिएमियल है पाउर जो है मैक्समा पाउर इसका क्या है तू है इसका डिग् यहां जब हम इसको सॉल्ड करेंगे तो यहां एक्स को कॉमन लेंगे जब आप 3X को कॉमन लेंगे तो यहां देखो 3 सा 3 कट जाएगा एक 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 कट बचेगा और माइनस थ्री फोर जाश टू एल एक्स कैंशल हो गया हम इसको लिख सकते हैं त्री इंटू X into X minus 4 यह देखो आपका यह length हो जाएगा यह breadth हो जाएगा और यह height हो जाएगा तो तीन expression आपका मिल गया यह 3 और एक X और एक X minus 4 तो यहाँ जो आप length लिखेंगे वो लिखेंगे possible length 3 possible breadth X और possible height कितना हो जाएगा X minus 4 यह possible आपका height हो जाएगा तीसरा से इसके possible length length और height हो गए question number second है 12 ky square plus 8 ky plus minus 20 देखें इसमें common क्या है देखो इसमें इसमें भी k है इसमें भी k है इसमें भी k है और यह 12, 8 और minus 20 में 4 common है तो यहाँ 4 k common ले लिजे 4 के जब common ले लेंगे तो यहाँ बचे का 4 3 जा 12 3y और plus 4 2 जा 8 y और minus 4 5 जा 20 जे 3y plus 3y plus 3y plus 2 3y square plus 2y और minus 5 यहाँ अब इसको हम solve करेंगे आई इसको तोड़ते हैं देखें फोर के यहाँ देखें इसको तोड़िए 5 3, 15 हुआ 15 को दो खंड करिए जो तो 5 और 3 जा ही हो जाएगा 5 3, 15 और 5 में से 3 जाएगा तो तो बचेगा यह 3y square प्लस 5y और माइनस 3y और माइनस 5 यह देखो यह हुआ अब इसको यह फोर के तो रहेगा है यह एक एक ग्रूप हो गया और यह हो गया इसमें देखो इससे बड़ावाला bracket लगा लेते हैं 3 y के वाल इसमें y common है इसमें y common है y common ले लिजिए तो y से यह y कटेगा 3y बचा और प्लस 5 और माइनस देखो 3y और प्लस 5 लाना है तो माइनस 1 common ले लेंगे तो 3y और माइनस माइनस प्लस और यह 5 हो जाएगा अब देखो इन दोनों के आका हमें 3y प्लस 5 3y प्लस 5 इसमें से एक ले लिजिए यह फोर के तो रहेगा ही फोर के और यह 3y प्लस 5 जो कामल लेंगे तो इससे यह कटेगा y बचेगा यहाँ और माइनस 1 यह देखिए यह length हो गया यह breath हो गया और यह height हो गया तो यहाँ लिखिए length is equal to 4k breath is equal to 3y प्लस 5 और यह height is equal to हो जाएगा y माइनस 1 तो students उमीद है आपको question समझ में आया होगा तो इस तरह से यह exercise 2.5 और chapter 2 यह समाप्त होता है अगले वीडियो में अगले question के साथ फिर मिलते हैं तब तक लिए bye bye जैहिंद जैभारत जहां रहें स्वस्त रहें